नमस्कार दोस्तों, Mamta ki rasoi में आपका स्वागत है। मैं ममता दुबे आज बनाने जा रही हूँ आंवले का खट्टा मीठा अचार। और आप इस अचार को बनाने के बाद एक महीने तक खा सकते हो और ये बहुत ही चटपटा बनता है और आप तुरंत इस अचार को बना के तुरंत खा सकते हो। मेरी ये आंवले की खट्टे मीठे अचार की रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें। यहाँ पे मैंने ले लिया है आंवला और ये फ्रेश आंवला है, ये देखिए। और आंवले में बहुत सारा विटामिन सी होता है। एक आंवले में तीन संतरे के बराबर विटामिन सी होता है। आप इसे च्यवनप्राश बना के खाएं या फिर आप इसकी चटनी बना के खाएं, मुरब्बा बना के खाएं, पर सर्दियों के मौसम में आंवला ज़रूर खाएं क्योंकि इसी मौसम में आंवला मिलता है। तो यहाँ पे देखिए मैंने ये आंवला ले लिया है और एक बर्तन में डाल दिया है और यहाँ पे एक से डेढ़ गिलास मैंने पानी डाला है। पानी डालने के बाद मैं इसे चढ़ा दूंगी गैस पे और इसे बॉयल कर लूँगी। तो यहाँ पे इसे ढक के बॉयल करते हैं, आंवला बहुत जल्दी बॉयल हो जाता है। थोड़ी देर में चेक कर लेते हैं तो इस तरह देखिए आंवला एकदम फट चुका है, यानी अच्छे से बॉयल हो चुका है। तो एक आंवला मैं इसमें से निकालूंगी और इसे निकाल के चेक कर लूँगी। आप देख पा रहे होंगे ये नज़दीक से दिख रहा है कि ये पूरी लाइनें इसकी फट के अलग हो रही हैं। बस इतना हमें आंवले को उबाल लेना है। ये देखिए इस तरीके से। अब मैं इसे एक बल, अलग बर्तन में निकाल लेती हूँ। तो यहाँ निकाल लेते हैं। यहाँ पे देखिए जो पानी बच गया है, आप इस पानी को जूस की तरह पी सकते हैं। बहुत सारे विटामिन हैं इसमें, फेंकिएगा मत, या फिर इसमें मेहंदी को घोल के बाल में भी लगा सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे ठंडा होने के बाद हम आंवले को इस तरीके से बीज से अलग कर देते हैं। इसका जो बीज है बहुत आसानी से उबलने के बाद निकल जाता है। तो मैं सारे आंवले को इसी तरीके से निकाल लूँगी और इसमें से आधे आंवलों को हाथों से मैश कर लूँगी, क्योंकि जब हम चटनी बनाते हैं तो थोड़ा सा जब आंवले को मैश करके डालते हैं तो वो चटनी या फिर अचार बहुत ही टेस्टी होता है। सारे में अच्छे से मसाले घुल जाते हैं। अब मैंने रख दी है कढ़ाई गैस पे और टू टी स्पून मैंने डाला है सरसों का तेल। इसके बाद मैं डालूंगी थोड़ा सा मेथी दाना, थोड़ा सा मंगरेल। मंगरेल को ऑनियन सीड भी कहते हैं। इसके बाद मैं डाल रही हूँ एक चम्मच के करीब सौंफ, आधा चम्मच जीरा। और ये जो तड़का हमने लगाया है इन पंच फोरन मसालों का, वो बहुत ही अच्छा चटक चुका है। तो अब मैं डाल दूंगी आंवलों को। जो आंवले हमने बॉयल करके रखे थे उसे डालने के बाद इसे अच्छे से इस तरीके से मिक्स करेंगे। गैस की फ्लेम को मीडियम रखेंगे और आंवलों को दो से तीन मिनट तक इसी तरीके से फ्राई करेंगे। ये देखिए, ताकि जो आंवले में पानी है वो बिल्कुल अच्छे से सूख जाए। ये देखिए आंवला बिल्कुल अच्छे से पक चुका है और जो आंवले हमने मैश करके डाले हैं वो अचार का मज़ा और भी बढ़ा देगा। उसमें सारे मसाले अच्छे से घुल जाएंगे।
ये देखिए, यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि अब हमारा आंवला एकदम अच्छे से भुन के तैयार है। बस इतना भुनने के बाद हमें आंवले में गुड़ मिला लेना है। मैं इस आंवले के अचार को और भी हेल्दी बनाने के लिए गुड़ का यूज़ करूँगी। आप चाहें तो यहाँ पे चीनी भी डाल सकते हैं। तो मैंने जितना आंवला लिया था उतना ही गुड़ भी लिया है। ये देखिए, इसे डाल देंगे। गुड़ को क्रश कर लिया था कद्दूकस पे। ये देखिए, इसे डाल दिया है और अब इस गुड़ को अच्छे से इसमें मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद बहुत अच्छे से गुड़ को पका लेंगे। तो ये देखिए, गुड़ पूरी तरह से इकट्ठा हो चुका है। इस तरह मिलाते हुए मेल्ट कर लेंगे। तो ये देखिए, गैस की फ्लेम को मीडियम रखेंगे और इस तरीके से बराबर गुड़ को चलाते रहेंगे ताकि जो गुड़ है नीचे से जलने ना लगे। गुड़ नीचे से जलेगा तो आपके अचार का टेस्ट ख़राब हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए, इस तरीके से करते हुए मैंने गुड़ को मेल्ट कर लिया है धीरे धीरे और अब आप देखेंगे कि चटनी का कलर भी चेंज हो चुका है। तो ये देखिए, जो खट्टा मीठा अचार है वो पूरा अच्छे से गुड़ में घुल चुका है और देखने में भी बहुत ही बढ़िया लग रहा है। तो अब हम इसमें डालेंगे थोड़े से मसाले। तो चलिए इसमें मसाले डाल देते हैं। तो यहाँ पे मैं काली मिर्च का पाउडर डाल रही हूँ थोड़ा सा। इसके बाद मैंने ब्लैक सॉल्ट डाला है, यानी काला नमक, और थोड़ा सा जो नमक रोज़ यूज करते हैं उसे डाला है। नमक बहुत थोड़ा थोड़ा सा डालना है। उसके बाद मैंने थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल दिया है, थोड़ा सा गरम मसाला डाला है और यहाँ पे मैंने डाला है वन टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च। तो यहाँ पे कश्मीरी लाल मिर्च का यूज किया है मैंने ताकि इसका कलर बहुत अच्छा आए। अगर आप और भी चटपटा और तीखा पसंद करते हो तो आप कुटी हुई लाल मिर्च तीखी वाली भी डाल सकते हो, क्योंकि कश्मीरी लाल मिर्च ज़्यादा तीखी नहीं होती है। तो ये देखिए, सारे मसाले डालने के बाद कलर बहुत ही अच्छा आया है और मसाले डालने के बाद हमें बहुत देर तक नहीं पकाना है। बस इस तरीके से एक मिनट चलाते हुए मसालों को पका लेंगे। तो ये देखिए, बहुत ही लाजवाब है। आप एक महीने तक इसे स्टोर करके रख सकते हैं। पूड़ी, पराठे, हर चीज़ों के साथ ये चटनी बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। मैं आपको नज़दीक से दिखा रही हूँ। आप देख पा रहे होंगे कि जो आंवले हमने मैश करके डाले थे वो बहुत ही अच्छे से इसमें गुड़ के साथ मिक्स हो गए हैं। ये देखिए, अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर लेंगे और चटनी को सर्व कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए, चटनी पहले से थोड़ी सी गाढ़ी हो चुकी है। जैसे जैसे ठंडी होगी तो हल्की सी गाढ़ी हो जाएगी। ये देखिए, यहाँ पे लाजवाब Amla Achar, खट्टा मीठा अचार बनके तैयार है। मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। बेल आइकन दबाना ना भूलें।